स्वागत है सभी बच्चों का। अब की बार देखिए स्पॉटिंग एरर्स लिया हुआ है और स्पॉटिंग एरर्स ज़्यादातर बहुत परेशानी वाला विषय होता है और यहाँ पर बहुत ही अच्छे एरर्स हैं जो एरर्स चूँकि अच्छे नहीं होते हैं <laughs> वो किसी न किसी तरह से बच्चों को टीज़ करते हैं, एक प्रॉब्लम होती है। मेरा मतलब है कि सेंटेंस अच्छे हैं, प्रैक्टिस अच्छी है, इस वजह से मैंने कहा अच्छे हैं। तो चूँकि एरर्स का मतलब भी होता है कि एरर्स गलतियाँ, भूल, अच्छे सेंस में यहाँ पर उनको नहीं लिया जा सकता है, बट ये कि सेंटेंस के अकॉर्डिंग अगर लें कि प्रैक्टिस सेट बढ़िया है तो उस हिसाब से स्पॉटिंग एरर्स मतलब जो एक नॉलेज दे उस हिसाब से अच्छे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी परेशानी के। आगे हम देखते हैं फर्स्ट नंबर सेंटेंस है और फर्स्ट नंबर में सेंटेंस में लिखा हुआ है continuous drizzle in the city kept the people indoors today. Continuous drizzle, तो देखिए मैं बता देता हूँ यहाँ पर, चूँकि ये जो कॉन्टिन्यूस लिखा हुआ है ये यहाँ पर गलत है, इसी में मिस्टेक है। एक्चुअली यहाँ पर कॉन्टिन्यूस और कॉन्टिन्यूअल दो होते हैं। तो कॉन्टिन्यूअल का मतलब होता है कि रुक रुक करके लगातार, कंटिन्यूस का मतलब होता है विदाउट इंटरप्शन, मैंने बिना रुके। तो कंटिन्यूस का मतलब जैसे ड्रिजल का मतलब बूंदाबांदी, तो जैसे कोई बारिश हो रही है और कंटिन्यूस हो रही है तो वो एक अलग बात हो गई, लेकिन कंटिन्यूअल अरे रुक रुक करके बार बार हो रही है तो इससे क्या है, शहर में जब इस तरह की बारिश हुई तो लोगों को घर के अंदर ही रहने दिया, बाहर नहीं आने दिया। तो यहाँ पर आपका ये गलत है, तो ऑप्शन आपका यही सेलेक्ट किया जाएगा। इसकी जगह अगर कंटिन्यूअल होता, continual C O N T I N U A और एल, अगर ये कंटिन्यूअल होता तो ये सही होता। तो कंटिन्यूअल रेन का मतलब यही है कि थोड़ी देर के लिए बारिश रुकी दस पाँच मिनट फिर शुरू हो गई, फिर रुकी फिर शुरू हो गई, इससे मतलब कोई आदमी कहीं जा नहीं पाया। और वो तो कॉमन सेंस की बात है कि कंटिन्यूअस है तो वो तो कहीं जा ही नहीं सकता, लेकिन अगर जाने के प्रयास करता है तो फिर होने लगती है, ऐसे करके। तो कंटिन्यूअल यहाँ पर वन नंबर पे होगा। फिर इसके बाद सेकंड पॉइंट है, for a long time I did not know who was sitting besides me because it was very dark. काफ़ी लंबे समय तक मैं ये नहीं समझ पाया कि मेरे बगल में कौन बैठा, क्योंकि अंधेरा काफ़ी था। तो फिलहाल यहाँ पर ये जो शब्द लिखा हुआ है बिसाइड्स, ये गलत है। एक्चुअली यहाँ पर अगर मेरे पास की हम बात करें तो बिसाइड होता है, केवल बिसाइड, ठीक है ना, एस नहीं होना चाहिए यहाँ पे। तो जो एस है वो नहीं होना चाहिए, मेरा मतलब कि B E S I D E होना चाहिए, क्योंकि ये बिसाइड्स माने होता है क्या होता है कि अतिरिक्त होता है। अगर बी साइड मतलब बाय द साइड ऑफ के सेंस में जो यूज होता है वो बी साइड होता है, तो ये होना चाहिए, इसलिए ऑप्शन आपका सी है जिसमें एरर है। इसके बाद आपका थर्ड नंबर है, the professor tried tried his very best to bring home on the students the need for hard work. Professor ने अपना पूरा प्रयास किया कठिन परिश्रम की आवश्यकता के बारे में बच्चों को समझाने के लिए। ब्रिंग होम जो होता है ये इडियमेटिक यूज़ है, ये इडियम है bring home. Bring home on the नहीं होता है, ब्रिंग होम टू होता है। यहाँ पे ऑन नहीं होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए टू, ठीक है ना। तो इसलिए यही ऑप्शन सेलेक्ट किया जाएगा और यही एरर है। और ब्रिंग होम टू माने होता है समझाना। इसके बाद है चौथा number, she has been practising medical profession for a long time but is yet to attain perfection. मतलब वो लंबे समय से मेडिकल प्रोफेशन ट्राई कर रही है, प्रैक्टिस कर रही है, फिर भी अभी उसे परफेक्शन यानी पूर्णता प्राप्त करने की आवश्यकता है। कुल मिलाकर के जो भी हो, लेकिन ये प्रैक्टिसिंग वर्ड गलत है। प्रैक्टिस जब P R A C T I C E होता है तो वो नाउन होता है, और P R A C T I S E होता है तो वो आपका वर्ब होता है। तो यहाँ चूँकि वर्ब की तरह इसका इस्तेमाल किया गया है इसलिए एस आई एन जी होना चाहिए, और एस आई एन जी होगा तो सही हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन आपका वही ए वाला सेलेक्ट किया जाएगा। My friends insisted that I should see the movie from beginning to the end. मेरे फ्रेंड ने मुझ पर जोर दिया कि मुझे मूवी को शुरू से अंत तक देखना चाहिए। वो मूवी तो देखना चाहिए, वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पर ये द गलत है, क्योंकि जब फ्रॉम और टू का कॉम्बिनेशन होता है तो वहाँ पर एक ड्यूरेशन बताई जाती है, from Monday to Sunday, from October to November, अगर ऐसे करके कहा जाता है, फ्रॉम मॉर्निंग टू इवनिंग ऐसे करके कहा जाता है, तो फ्रॉम और टू के बीच फिर कोई आर्टिकल नहीं आता है। तो फ्रॉम बिगिनिंग तो सही है, पर टू द एंड नहीं होता, टू एंड होता है। तो फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड, यहाँ द गलत है और इसलिए ऑप्शन आपका डी है जिसमें एरर दिया गया है। सिक्स नंबर है, irregardless of what people say I must repeat that these are the facts concerning the requirements for the opposition. यहाँ जो रेड रेड करके और ब्लू ब्लू करके दिया हुआ है, तो रेड का मतलब ये नहीं समझना कि एरर इसी में है, वो तो कलर्ड थोड़ा बना दिया है, वो एक अलग बात हो गई, लेकिन यहाँ पर हमें पार्ट में देखना है। अब ये है कि वो थोड़ा सा कलरफुल हो गया है, कोई रेड है, कोई ब्लू है, कोई ब्लैक है, लेकिन रेड का मतलब ये नहीं समझना कि वहाँ पर ये मिस्टेक इसी में है। नहीं नहीं, मिस्टेक हमें ढूंढनी पड़ेगी। तो यहाँ पर जो इरिगार्डलेस लिखा हुआ है, तो देखिए रिगार्डलेस अगर देखें तो लेस खुद ही उसको अपोजिट बना रहा है, आई आर उसको बनाने की जरूरत नहीं है, तो आगे का आई आर अगर हटा दें तो रिगार्डलेस सही शब्द बन जाएगा। तो ऑप्शन ए है जिसमें मिस्टेक दी हुई है।
लिखा है फिर a nation wide survey has brought up an interesting finding regarding infant mortality rate in India. जो नेशन वाइड सर्वे हुआ है वो उसने क्या स्पष्ट किया है, एक इंटरेस्टिंग खोज दी है, एक इंटरेस्टिंग न्यूज़ दी है, इंफॉर्मेशन दी है। फाइंडिंग का मतलब वही है इंफॉर्मेशन से, regarding infant mortality rate in India, अर्थात भारत में जो शिशु मृत्यु दर है उसके बारे में एक इंटरेस्टिंग न्यूज़ दी है। तो हालाँकि यहाँ पर आपका ना तो ए में गलत है और ना ही सी में और ना ही डी में आपका गलत है। यहाँ पे चूँकि ब्रॉटअप नहीं होता है, चूँकि वो ब्रिंग अप माने पालन पोषण करना होता है, जबकि यहाँ पर आपका होना चाहिए आउट, अप की जगह होना चाहिए आउट। आउट से क्या होगा, ब्रिंग आउट माने होता है स्पष्ट करना। हम्म, किसी फैक्ट को, किसी जानकारी को पब्लिकली शो करने को ब्रिंग आउट कहते हैं, प्रकाश में लाना। तो यहाँ ब्रिंग ब्रॉट आउट होना चाहिए, जो कि ब्रॉट अप लिखा है। तो आप हटाना है सिर्फ और आउट सेट करना है। ऑप्शन आपका बी है जिसमें एरर दिया हुआ है। फिर इसके बाद एट नंबर है, several prominent figures involved in the scandal are required to appear to the investigation committee. तो बहुत सारे प्रोमिनेंट फिगर्स हैं जो स्कैंडल में इन्वॉल्व हैं और उन्हें अपीयर होने की आवश्यकता है जो इन्वेस्टिगेशन कमेटी है उसके सामने। तो अपीयर टू नहीं होगा, यहाँ पे अपीयर बिफोर होगा। टू की जगह हटा करके आपको बिफोर लगाना है, ठीक है ना, इस जगह पे बिफोर। तो टू हटाइए और बिफोर लगाइए, और ऑप्शन आपका डी है जिसमें एरर दिया हुआ है। इसके बाद देखते हैं नाइन नंबर है, it is wrong on your part to call into question the integrity of your elder brother. It is wrong अर्थात ये गलत है, ऑन योर पार्ट तुम्हारी तरफ से, टू कॉल इन टू क्वेश्चन संदेह करना, the integrity of your elder brother अपने बड़े भाई की निष्ठा के प्रति। हालाँकि यहाँ पर पूरा सही है, वो ये कहता है कि अपने बड़े भाई की जो निष्ठा, इंटीग्रिटी माने निष्ठा होता है, उसमें संदेह करना तुम्हारी तरफ से ठीक नहीं है। तो चूँकि वो और सब ठीक है, कॉल इन टू गलत है। कॉल इन टू क्यों गलत है? क्योंकि कॉल इन होता है, कॉल इन, और कॉल इन माने होता है संदेह करना, कॉल इन टू नहीं होता है, ठीक। ये भी आपका फ्रेजल वर्ब है। तो इस तरह से जो फ्रेजल वर्ब और ईडियम से रिलेटेड जो एरर होते हैं काफ़ी हार्ड होते हैं। तो कॉल इन टू नहीं होगा, कॉल इन होगा, इसलिए ऑप्शन आपका बी है जिसमें एरर दिया हुआ है। फिर लिखा you are never practical and your suggestions hold no water because they are not convincing. Actually जो होल्ड वाटर होता है, होल्ड वाटर माने ठीक होना होता है। ठीक होना मतलब होता है कि जैसे टू बी राइट, सही होना, करेक्ट होना, है ना। तो टू बी राइट का मतलब होल्ड वाटर, होल्ड वाटर मतलब ठीक होना। अब होल्ड वाटर के बीच में कोई एक्स्ट्रा वर्ड नहीं आना चाहिए, तो ये नो नहीं लगेगा यहाँ पर, चूँकि हमको लगाना चाहिए था डू नॉट, ये डू नॉट लगाना चाहिए इस जगह पर, ठीक है ना। किस जगह पे लगाना चाहिए, यहाँ पे लगाना चाहिए, और तो नो वहाँ से हट जाएगा। तो you are never practical and your suggestions do not hold water because they are not convincing. तो डू नॉट होल्ड वाटर होना चाहिए। पार्ट में आपका सी गलत है। इलेवन नंबर है, when the police approached him he held up his both hands to show that he was surrendering. जब पुलिस पहुँची उसके पास तो उसने अपने दोनों हाथों को जोड़ लिया, यह प्रकट करने के लिए वो समर्पण कर रहा है। तो यहाँ पर ये सब कुछ ठीक है, पर ये बी पार्ट में ये गलत है कि बोथ आपका इधर आना चाहिए, इधर, और हिज आपका इधर आना चाहिए बोथ की जगह। मतलब ये है कि बोथ एक एडजेक्टिव है जो कि नाउन के पहले आता है। हालाँकि हिज भी जो है वो पॉजिटिव एडजेक्टिव है, लेकिन हिज आपका जो नाउन है उसके नज़दीक होना चाहिए, क्योंकि ये थोड़ा सा नियरेस्ट एडजेक्टिव है जो हिज है, और ये बहुत जो है उस हिज से अलग हट करके थोड़ा अलग लगेगा, तो बहुत his hands हो जाएगा। बहुत his hands का मतलब अपने दोनों हाथों को। तो यहाँ पर आपका जो दिया हुआ है वो his both hands नहीं हो रहा है, बहुत his hands होगा। तो बहुत पहले करना है और हिज बाद में करना है, और यही एरर है। फिर इसके बाद है twelve number, you have to make a commitment based on the faith that all human beings have capabilities and abilities that are always not visible, that are not always not visible. तो ये पूरा सही है, ठीक है, यहाँ पे भी सही है, गलत यहाँ पर है इस जगह पर। That are always not visible, always not, अगर कोई बी की फॉर्म दी होती है तो उसके बाद ही नॉट का प्रयोग होता है, ठीक। और यहाँ पर आर दिया हुआ है तो आर ऑलवेज नॉट गलत है, तुम्हारा जो नॉट लगे वो यहाँ पे लगे, जहाँ पे मैंने एरो बनाया, तो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो यहाँ से हटाना है इसको और वहाँ लगाना है, तो हो जाएगा you have to make a commitment based on the faith that all human beings have capabilities and abilities that are not always visual. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन गलत है सी। थर्टी नंबर है, I find it impossible to hold up any longer and I must therefore resign my post. तो ये I find it impossible to hold up, hold up गलत लिखा है यहाँ पर। होल्ड अप को क्या करना है, यहाँ अप की जगह पर आपको ऑन करना है। एक्चुअली होल्ड ऑन माने ये होता है स्टे ऑन। स्टे ऑन का मतलब होता है किसी काम में परसिस्टेड ऑन, यानी लगन में लगे रहना। तो I find it impossible to hold on, टिके रहना, मतलब मैं किसी भी पोस्ट पर किसी भी जगह पर और अधिक देर ठहरने के लिए असंभव पाता हूँ। तो यहाँ पर होल्ड अप नहीं होगा, होल्ड ऑन होगा, और ऑप्शन आपका ए टिक कर दिया जाएगा जिसमें मिस्टेक दी हुई है, होल्ड ऑन होता है। फिर है fourteen number, spite of my consoling her she kept weeping throughout the day. मतलब मेरी सांत्वना देने के बावजूद भी वो सारा दिन रोती रही। तो सारा दिन रोती, जब इस तरह का काम जारी रहना दर्शाया जाता है तो उसके बाद जीरंड तो आता ही आता है, लेकिन केप्ट के बाद शायद तुम जान गए होंगे कि इसमें केप्ट ऑन होना चाहिए। She kept on weeping, she kept on, she went on, ऐसे होता है ना, she go on, keep on, तो ये ऐसे ये यूजेस हैं कीप ऑन गो ऑन का। तो ये केप्ट ऑन होना चाहिए और केप्ट के बाद ऑन हो जाएगा तो सही हो जाएगा। आपकी मिस्टेक यहाँ पर है बी नंबर ऑप्शन में। इसके बाद है fifteen number, do not be afraid of difficulties and carry out your business as usual. परेशानियों से मत डरो और अपने बिजनेस को हमेशा की तरह जारी रखो। तो कैरी ऑन, यहाँ पे आउट गलत है, क्योंकि कैरी ऑन आउट को आप ऑन में कन्वर्ट करें तो आसानी से आपका सेंटेंस सही हो जाएगा। एक्चुअली कैरी आउट माने पालन करना होता है और कैरी ऑन माने जारी रखना होता है। तो अपने बिजनेस को पालन नहीं करना है, जारी रखना है। तो कैरी आउट की जगह हो जाएगा कैरी ऑन। तो बी पार्ट है जहाँ मिस्टेक दी हुई है वही चूज़ करना है। इसके बाद है though recently married Rita and Rahul are not pulling on well with each other. यद्यपि हाल ही में रीता और राहुल जो विवाह किए हुए हैं दोनों लोग, वे एक दूसरे से अच्छे से नहीं मैच खा पा रहे हैं या मेल से या, या बहुत सौम्यता से मधुरता से उनका जीवन नहीं चल पा रहा है। तो पुल वेल जो होता है, ठीक है, पुल ऑन नहीं होता, पुल ऑन नहीं होता, ये ऑन हटेगा और सही हो जाएगा। पुल वेल का मतलब होता है गो वेल, गो वेल का मतलब होता है एक दूसरे की भावनाओं से जुड़ करके एक मधुर एवं सौम्य सौम्य जीवन यापन करना। तो पुल वेल माने अच्छे से जीवन यापन करना होता है, ठीक है ना। पुल माने वैसे होता है खींचना, क्या खींचना, जीवन की गाड़ी को, वेल माने अच्छी तरह से, तो वही है जीवन अच्छी तरह से जीना। तो गो वेल या पुल वेल, बीच में ऑन गलत लगा हुआ है, उसको हटा देंगे, सही हो जाएगा। इसके बाद है seventeen number, she called on my office yesterday but I was out of station on tour. वो मेरी ऑफिस में कल मिला लेकिन मैं आ, घर से बाहर किसी टूर पर था। हालांकि यहाँ ऑन गलत है, ऑन इसलिए गलत है क्योंकि ये दो होते हैं, एक कॉल ऑन होता है, एक कॉल एट होता है। कॉल एट वहाँ प्रयोग किया जाता है जहाँ पर किसी जगह पे मिलता है। पहले तो मैं ये बता दूं, कॉल ऑन माने या कॉल एट माने मिलना होता है, बुलाना पुकारना कुछ नहीं होता, ठीक है, या कहना भी नहीं होता है। कॉल ऑन माने मिलना, कॉल एट माने मिलना, दोनों का माने मिलना होता है। किसी जगह पे मिलना है तो कॉल एट, और किसी टाइम पे मिलना है तो कॉल ऑन। जैसे he called me on Sunday, वो मुझे रविवार को मिला। और he called me at bus stand. He called me at bus stand, वह मुझे बस स्टैंड में मिला। तो एट जब कोई लोकेशन, कोई स्थान बताए तो एट आएगा, और अगर कोई समय बताए, डे, डेट या मंथ, तो फिर आपको कॉल ऑन करना होगा, ठीक है। इसके बाद सेवनटीन नंबर के बाद चलेंगे एटीन नंबर पे। She comes from a rich family but she does not know how to behave. वो एक अमीर परिवार से आती है, अर्थात उसका अमीर परिवार में जन्म हुआ, लेकिन वो ये नहीं जानती कि व्यवहार कैसे किया जाता है। तो यहाँ कम्स ऑफ होता है, फ्रॉम नहीं होता। ऑफ की जगह, फ्रॉम की जगह ऑफ करना है और आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। फ्रॉम की जगह ध्यान सुन लीजिए, जब भी कभी होता है कि वो इस परिवार में जन्मा है या वो धनी परिवार में है या गरीब परिवार में है या प्रतिष्ठित या सम्मानित परिवार का है, तो सी कम्स ऑफ होता है। जब परिवार की बात होती है, सी परिवार का मतलब होता है कि वो किसी धनी परिवार का है। से का मतलब क्या होता है? <clears throat> मतलब वो अलग करता है, तो वो अलग कैसे हो जाएगा? जब धनी परिवार का तो अलग कैसे हो जाएगा? कोई ऐसा प्लेस तो है नहीं कि कहीं से आया और वो छूट गया। भाई परिवार तो जिस परिवार में जन्म लेता है वो तो उसके जन्म से जुड़ गया ना, वो तो जीवन भर और पीढ़ियों तक और युगों तक बना रहेगा। इसलिए ऑफ होता है, फ्रॉम नहीं होता। ये हमेशा याद रखनी, थोड़ा सा आ, मतलब ध्यान रखने वाली बात है ये। इसके बाद नाइनटीन नंबर है, it is difficult to put up his abrasive behaviour in such circumstances. मतलब ऐसी परिस्थिति में, ऐसी परिस्थितियों में, ठीक है, आ, उसका ये जो र्यूड बिहेवियर है ये क्या है, सहन करना काफ़ी कठिन है। तो पुट अप केवल नहीं होता, पुट अप भी होता है। सभी ने पढ़ा होगा, पुट अप और क्या होता है, विद होता है। पुट अप विद, केवल पुट अप नहीं होता है, इसलिए मिस्टेक आपका बी पार्ट में है, put up with. Twenty number है, he will not attend office today his wife as his wife is laid down with fever. Laid down नहीं होता, लेड अप, लेड अप होता है। लेड अप माने होता है पड़ जाना, मतलब वो ऑफिस अटेंड नहीं कर पाएगा आज क्योंकि उसकी पत्नी बुखार से पड़ गई है, और पड़ गई है का मतलब पीड़ित है। Laid up with, laid up with, laid up with, यही होगा, ठीक है। Laid up with, C number का ऑप्शन चुना जाएगा। तो इस प्रकार से ट्वेंटी मोस्ट कॉमन एरर देखी तुमने, स्पॉटिंग देखी, और इसी तरह से तेज़ी से वहाँ पर ढूंढा जाता है, वरना बहुत लेट हो जाता है, टाइम भी छूट जाता है, क्वेश्चन पेपर भी छूट जाते हैं, बहुत मतलब दिक्कत हो जाती है। इसलिए जितना अभ्यास, अच्छा कुछ लड़के इसको देखते नहीं हैं, देखते इसलिए नहीं है कि वो समझते हैं यही वाला थोड़ी आएगा, लेकिन परीक्षा में जब बैठा होता है तब उसके आ, मतलब दिल में क्या गुजरती है तो वही समझ सकता है। इसलिए देखते रहिए और इसका लाभ भी लेते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, ठीक। मेरी तरफ सभी को धन्यवाद, और ये वीडियो देखने के लिए भी आपको बहुत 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 धन्यवाद। Thanks for watching.